कुछ ऐसे छोटे और सस्ते टूल जो हमारे किसान साथियों की मेहनत को कम कर देंगे और काम करने की गति है उसको दो गुना कर देंगे। कैसे आप इन टूल्स का इस्तेमाल करके अपनी लेबर कॉस्ट को बचा सकते हैं, अपनी मेहनत को कम कर सकते हैं और जो काम करने की गति है उसको दो गुना कर सकते हैं। कुछ ऐसे टूल्स जो हमने खरीदे हैं उनका पूरा रिव्यू हम आपको देंगे, पूरी जानकारी उनके बारे में देंगे, जिनसे हम अपने खेत के अंदर काम करते हैं, अपनी लेबर कॉस्ट को कम करते हैं और कम मेहनत में ज़्यादा काम कर पाते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में जो घंटी का निशान इसको दबा लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का आपको समय पर पता चल सके। किसान साथियों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे वुल्फ गार्टन टूल्स के बारे में। इनको हमने तीन साल पहले परचेज किया था, कहाँ कहाँ हमने इनको इस्तेमाल किया है, कंपनी ने हमें 35 साल की वारंटी दी थी, उसके बाद क्या हमें दिक्कतें आई हैं, क्या कंपनी ने हमें बेनिफिट्स दिए हैं और क्या टूल्स की कंडीशन है और कैसा ये काम करते हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो किसान साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं वुल्फ गार्टन के बल्ब प्लांटर के बारे में। जैसा आपको इसके नाम से पता चल रहा है कि ये प्लांटेशन को, मतलब आपकी नर्सरी को या किसी छोटे पौधे को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसप्लांट करने में काम आता है, इसलिए इसको बल्ब प्लांटर भी बोलते हैं। और जो ये आपकी कोई भी पौध हो या कुछ भी हो उसको ट्रांसप्लांट कर सकता है एक जगह से दूसरी जगह पे बिना उसकी जड़ों को नुकसान पहुंचाए। तो ये इसकी पूरी जानकारी आपको दे चुके हैं। उसके बाद हम बात करते हैं हैंड ग्रबर के बारे में। हैंड ग्रबर जैसे नाम से पता चल रहा है, हैंड से ग्रिप करके और काम करने का। ये छोटे टूल्स जो हैं, ये आपके गार्डनिंग में छोटे गमले हो गए, आपके पौधों के बाहर से हो गया, तो ये जो है अच्छे तरीके से आप इजीली अच्छी ग्रिप के साथ में और अच्छी खुदाई करके उसके खाद भर सकते हो, निराई गुड़ाई कर सकते हो। ये छोटे टूल्स आपकी काम करने की स्पीड को दोगुना कर देते हैं। अगर आप ऐसे करके खुदाई करते हो दूसरे टूल से, उसमें टाइम लगता है, इससे आप जल्दी जल्दी करके काम को निपटा सकते हो। तो इसके बाद हम चलते हैं अगले टूल के ऊपर। अगला है हमारा बेलचा। बेलचा जो है ये बेसिकली किसी चीज़ की खुदाई करके मिट्टी निकालनी है उसमें काम करता है। आपको मिट्टी उठा के प्लांट्स के पास में भरनी है, इधर उधर से कहीं से कुछ खिसकाना है, खुदाई करनी है, उन सब चीज़ों में ये बेलचा काम करता है। ये हमने सारे टूल्स जो अमेज़न से परचेज किए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं प्रूनिंग सीजर के बारे में। तो सबसे पहली चीज़ ये जो है ये आपके पेड़ पौधों की कटिंग के लिए बेसिकली इस्तेमाल करी जाती है। इसका बेनिफिट ये है कि आप इसको हाइट एक्सटेंड करके लंबी दूर तक की टहनी भी काट सकते हैं। अगर आपकी हाइट छः फीट है, आठ फीट साढ़े आठ फीट तक की, एक इंच तक की मोटी जो टहनी है उसको आप इजीली कटिंग कर सकते हैं। तो ये जो आप इसका साइज़ अगर ब्लेड्स की क्वालिटी देखेंगे, साइज़ देखेंगे, काफ़ी अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। और हम इसको अमरूद की कटिंग, एप्पल बेर की कटिंग, लगभग हर टाइप की कटिंग में इस्तेमाल कर चुके हैं और काम काफ़ी अच्छे तरीके से करती है। उसके बाद किसान साथी हम बात करते हैं डी हैंडल के बारे में।
ये एक ऐसा हैंडल है जो आपको एक ही हैंडल चार से पाँच टाइप के टूल्स को चला सकता है। ये बेसिकली अटैच और डी अटैच हो जाता है, मतलब किसी भी टूल के साथ जुड़ सकता है। इसकी अटैचमेंट्स आती हैं। अब हम इसके बाद में उनकी अटैचमेंट्स के बारे में बात करेंगे। इसकी अगर आप ग्रिप देखेंगे, काफ़ी अच्छी ग्रिप है, लाइट वेट है, एल्यूमिनियम का बना हुआ है और काफ़ी अच्छा लॉक सिस्टम है, तो आप काफ़ी मजबूती से इसके ऊपर काम कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके अटैचमेंट्स के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं रीजर के बारे में। ये है रीजर, ये डी हैंडल के साथ में इजीली अटैच हो जाता है ऐसे करके, और जो है ये ऐसे अटैच हो जाता है। तो ये अटैच होने के बाद में आप इससे जो है वो निराई गुड़ाई का काम कर सकते हैं, कूल बनाने का मतलब लाइंस बनाने का काम कर सकते हैं। छोटे अगर आपके पौधे हैं जैसे मिर्च वगैरह की, या छोटी अगर आप क्यारियों में या होम गार्डनिंग करते हैं, छोटे क्यारियाँ बना के उनके अंदर मिट्टी चढ़ाने का काम भी ये कर सकता है। तो ये बेसिकली जो हमारे किसान भाई मटर की खेती करते हैं या फिर जो प्याज की खेती करते हैं, जो छोटी सब्जी वाली खेती करते हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच्छा टूल होने वाला है। उसके बाद हम अगले बात करते हैं कल्टीवीडर के बारे में। मल्टीपल टाइम्स के साथ में ज़मीन को निराई गुड़ाई का काम करता है। वीडर मतलब घास को, ये इधर से अगर बात करेंगे तो इसमें ब्लेड्स लगे हुए हैं। ये ब्लेड जब आप इसको उल्टा करके ऑपरेट करते हैं तो घास को काटने का काम भी ये करते हैं। और ये इधर के टूल्स जो हैं ये कटिंग का काम करते हैं या निराई गुड़ाई का काम करते हैं। तो इसको भी आप इसी डी हैंडल के साथ में अटैच कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा जो है वो ये भी टूल काम करता है, स्पीड से काम करता है और क्वालिटी भी, बिल्ड क्वालिटी भी टूल की काफ़ी अच्छी है। उसके बाद हम बात करते हैं मिनी वीडर के लिए। मिनी सेम जो है इसी का छोटा रूप है। ये हल्के काम आप इससे कर सकते हैं। हमने इसको भारी काम में इस्तेमाल किया था, ये देखिए ये थोड़ा सा बेंड भी हो गया है, क्योंकि ये छोटे काम करने के लिए, छोटे काम जैसे हमारे घर पे छोटी क्यारियाँ हो गई या फिर आपके गमले वगैरह में काम करने के लिए ईजीली है, लेकिन बड़े खेत में अगर आप काम करते हैं तो आपको बड़े वाला ही इस्तेमाल करना चाहिए, इसी को आपको खरीदना चाहिए। उसके बाद जो लास्ट वाला हमारा टूल बचता है वो है मल्टी रैक, सोइल रैक भी इसे आप बोल सकते हैं। ये बेसिकली काम करता है पत्तियों को इकट्ठा करने के लिए, घास को इकट्ठा करने के लिए, लाइंस को क्लीन करने के लिए, या फिर आप कहीं पे प्योद वगैरह लगाते हैं तो वहाँ पे मिट्टी को जो है वो प्लेन करने के लिए, एक लेवल पे करने के लिए, पानी के फ्लो को बनाने के लिए बेसिकली ये काम करता है। इसको भी आप डी हैंडल के साथ में जोड़ के और अपने खेत में इजीली काम ले सकते हो। पूरी जो डिटेल्स हैं वो लगभग सारे टूल्स जो हमने वुल्फ गार्टन के परचेज किए थे वो हमने आपको दे दिए हैं। कंपनी ने 35 साल की वारंटी ली थी।
उस वारंटी में हमें जो है, जो दो टूल्स हमारे हैंड ग्रबर हैं, ये टूटे थे, ये हमें कंपनी ने जो है वो दोबारा से नए प्रोवाइड करवाए थे। हमने उनको डिटेल्स भेजी कि ये टूट गए, देखिए यहाँ से, तो उन्होंने हमें ये नए टूल्स भेज दिए थे। रस्ट की उन्होंने बोला था थर्टी फाइव ईयर्स का स्टेनलेस स्टील का, लेकिन जो रस्ट है टूल्स के ऊपर वो हल्का फुल्का रस्ट जो है ऊपर से दिखाई देता है, लेकिन शार्पेस या इनको गलना वगैरह ये कहीं से कोई टूल शुरू नहीं हुआ है। रस्ट जो है वो हल्का फुल्का आ गया। तीन साल से हम इनको रेगुलर इस्तेमाल कर रहे हैं। रफ एंड टफ हमने इनको यूज़ किया है, लेकिन अगर मैं क्वालिटी की बात करूं, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, लॉक सिस्टम काफ़ी अच्छा, मैकेनिज्म काफ़ी अच्छा है, लेकिन रस्ट की जो कंपनी ने बोला था रस्ट इनके ऊपर आता है। बाकी सारी चीज़ें प्राइस के हिसाब से देखो थोड़ी सी नॉर्मल टूल से कॉस्टली है, लेकिन लाइफ और क्वालिटी के हिसाब से काफ़ी अच्छी हैं, काम करने में काफ़ी इजी है और स्पीड जो है वो दो गुना इजीली हो जाती है जब आपके टूल्स प्रॉपर तरीके से काम करते हैं। तो दोस्तों ये था वीडियो आपको हमारे छोटे टूल्स को इस्तेमाल करके कैसे आप मेहनत को कम करके और काम को दो गुना कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। तो ये वीडियो और किसान साथियों तक ज़रूर शेयर करें ताकि अच्छी जानकारी, सटीक जानकारी हमारे किसान साथियों तक टाइम से पहुंच सके। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, जल्द मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।